हाय गाइस गाइस जब भी आप hairwash करते हैं तो hairwash करने के बाद आपको अपने बालों पर बहुत ज़ोर ज़ोर से टावल ड्राइंग नहीं करनी है। इससे आपके बाल टूट सकते हैं क्योंकि जो हमारे वेट हेयर होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा वीक होते हैं, काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर होते हैं। उस टाइम बालों की झड़ने की संभावना ज़्यादा होती है। तो सबसे पहले आपको टावल की हेल्प से जितना भी बालों में पानी है ना, उसे इस तरह से निकाल लेना है। इसके बाद ना आपको फिंगर की हेल्प से टेंगल्स को रिमूव करना है। कॉम्बिंग नहीं करनी है वेट हेयर पर। कॉम्बिंग करने से बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं क्योंकि वेट हेयर हमारे काफ़ी वीक होते हैं। तो इसीलिए वेट हेयर पर कभी भी कॉम्बिंग नहीं करनी है। फिंगर की हेल्प से अपने बालों को इस तरह से सुलझाइए ताकि जितने भी टेंगल्स है ना वो रिमूव हो जाए। इसके बाद आपको सीरम का यूज़ करना है वेट हेयर पर और फिर आपको टेंगल्स को रिमूव करना है। बहुत ज़्यादा वेट हेयर पर आपको कॉम्बिंग नहीं करनी है, इससे आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ेंगे। जब भी आप hairwash करते हैं, hairwash करने के बाद इस बात का खास ध्यान रखें, जब आपके बाल अच्छी तरह से ड्राई हो जाए फिर आप अपने बालों पर कॉम्बिंग करें, अच्छी तरह से टेंगल्स को रिमूव करें, फिर आपके बाल नहीं झड़ेंगे। तो इस बात का अगर आप हमेशा ध्यान रखेंगे तो आपके हेयर फॉल काफ़ी ज़्यादा कम होगा। होप गाइज आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। Thanks for watching.